नमस्कार साथियों, मैं Anand Kumar Ojha Success Agriculture Institute के ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। साथियों, जैसा कि हम जानते हैं कि हाल ही में आईबीपीएस ने AFO Agriculture Field Officer की वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। तो साथियों, हम आज के इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे कि आईबीपीएस ने जो है AFO की कितनी वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। आइए साथियों, हम देखते हैं कि आईबीपीएस ने AFO की लगभग जो है 516 वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। कितनी? लगभग 516 वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। और ये जो वैकेंसी है वो 516 वैकेंसी दो बैंकों ने जो है क्लियर दी हैं अभी साथियों। तो वैकेंसी जो है बढ़ने के चांसेस और भी हैं, तो अपनी तैयारी अच्छे से जारी रखें। और ये जो दो बैंक हैं उनमें सबसे पहला है पंजाब नेशनल बैंक। साथियों, पंजाब नेशनल बैंक ने 100 वैकेंसी रिलीज की है और दूसरा है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, और इसके द्वारा साथियों 416 वैकेंसी जो है रिलीज की गई है। यानी कि अभी सिर्फ सिर्फ ओनली जो है दो बैंकों ने 516 वैकेंसी रिलीज की हैं। इसके अलावा और भी जो बैंक हैं उन्होंने अभी हाल ही में जो है वैकेंसी रिलीज नहीं की है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये वैकेंसी नहीं देंगी, यानी कि साथियों वैकेंसी बढ़ेंगी, है ना। तो वैकेंसी तो जो है 516 से और भी बढ़ेंगी। अब आप देख रहे हो कि जितनी भी वैकेंसी हैं, जितने भी बैंक हैं जिनके आगे जीरो लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि इन्होंने जो है कैलकुलेट करके बता दिया है कि इन बैंकों के पास तो जो है अब जो है वैकेंसी नहीं आएंगी। बाकी जहां एन आर एन आर लिखा हुआ है इसका मतलब ये है कि अभी जो है वैकेंसी वहां से आने की संभावना है। तो साथियों वैकेंसी तो बढ़ेंगी, है ना। तो 516 से तो वैकेंसी अभी बढ़ेंगी, इसलिए तैयारी अपनी जोरों शोरों से रखें। तो ये जो 516 वैकेंसी है उनमें दोनों बैंकों में एससी कैटेगरी के लिए है 84 वैकेंसी, एसटी कैटेगरी के लिए है 38 वैकेंसी और ओबीसी के लिए है 141 वैकेंसी, और साथ में ईडब्ल्यूएस के लिए है 47, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है 206 यानी कि 206। तो टोटल मिला के साथियों वैकेंसी हो रही है 516, है ना। इसके अलावा और भी वैकेंसी आएंगी, तो अपनी तैयारी जो है जोरों शोरों से रखें। इसके अलावा साथियों हम बात करते हैं कि ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है या फॉर्म भरने की डेट क्या है। तो फॉर्म भरने की जो डेट है साथियों 1 नवंबर से 21 नवंबर, यानी कि आज से ही जो है फॉर्म भरने की डेट जो है स्टार्ट हो गई है। तो आप जो है हाल ही में जो है फॉर्म डाल सकते हो। और फीस सबमिट करने की जो पेमेंट करने की जो डेट है वो भी जो है एक तारीख से 1 नवंबर से 21 नवंबर है, है ना। तो जो है आप आज से ही जो है फॉर्म भर सकते हो। इसके अलावा साथियों पेपर पेपर कब होगा? तो पेपर की जो डेट है वो 24 दिसंबर 2022 और 31 बारह 2022, यानी कि दो डेट दे रखी है। अभी पेपर की जो डेट है वो क्लियर नहीं है। इन दोनों डेट में से किसी भी एक डेट को जो है प्रीलिम्स का एग्जाम हो जाएगा और प्रीलिम्स का जो एग्जाम होगा उसके लिए प्रीलिम्स से पहले दिसंबर के मंथ में ही एडमिट कार्ड रिलीज कर दिए जाएंगे। प्रीलिम्स के बाद जनवरी के मंथ में जो है आ, हमारा जो है मेंस होगा और मेंस होगा जो है 29 जनवरी को। कब होगा मेंस? मेंस के लिए डेट दी गई है उनतीस एक दो हजार तेईस, यानी कि 29 जनवरी को। इसके अलावा साथियों मेंस के कुछ ही दिनों बाद इसका रिजल्ट रिलीज हो जाएगा और रिजल्ट रिलीज होने के बाद फिर जो है इंटरव्यू हो जाएगा, लगभग जो है इंटरव्यू कंडक्ट हो जाएगा फरवरी या मार्च के मंथ में, और अप्रैल में जो है इसका रिजल्ट आके जो है अलॉटमेंट भी हो जाएगा कि किस स्टूडेंट को जो है किस कैंडिडेट को कौन सा बैंक अलॉट किया गया है। तो साथियों देरी ना करें, जल्द से जल्द जो है अपनी तैयारियां अच्छे से करें। इसके अलावा साथियों हम बात करते हैं कि जो IBPS AFO है उसके लिए कौन से कैंडिडेट कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं। तो साथियों ऐसे स्टूडेंट जिनके पास फोर ईयर जो है ग्रेजुएशन डिग्री प्रोग्राम है इन एग्रीकल्चर, जो है एग्रीकल्चर सब्जेक्ट के साथ जो है उन जिनके पास डिग्री है, फोर ईयर कोर्स ड्यूरेशन है, या फिर हॉर्टिकल्चर से जिनकी बीएससी है, एनिमल हस्बेंड्री से है, वेटनरी साइंस से है, डेयरी साइंस से है, फिशरीज साइंस से है, पिसीकल्चर है, एग्रीकल्चर मार्केटिंग एंड कोऑपरेशन है, या फिर कोऑपरेशन एंड बैंकिंग, या एग्रो फॉरेस्ट्री, फॉरेस्ट्री, या agriculture biotechnology, food science, agriculture business management, food technology, dairy technology, agriculture engineering या सेरिकल्चर, यानी कि इन सब्जेक्ट से यदि आपके पास जो है फोर ईयर डिग्री प्रोग्राम है तो आप जो है AFO की पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। इसके साथ ही साथियों बात करते हैं कि प्री में और मेंस में पेपर का पैटर्न क्या होगा। तो प्री की बात यदि करें तो Agriculture Field Officer के लिए, Agriculture Field Officer के लिए इंग्लिश पूछी जाती है, रीजनिंग पूछी जाती है और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। तो इंग्लिश के 50 क्वेश्चन आते हैं। कितने क्वेश्चन आते हैं इंग्लिश के? 50 क्वेश्चन आते हैं जो कि 25 मार्क्स के होते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन जो है 0.5 मार्क्स का होगा। साथियों जिसका ड्यूरेशन होता है 40 मिनट, यानी कि आपको 40 मिनट में जो है आ, 50 क्वेश्चन करने रहते हैं। इसके अलावा साथियों रीजन के 50 क्वेश्चन आते हैं, 50 मार्क्स के होते हैं और इसके लिए जो ड्यूरेशन है वो भी 40 मिनट की होती है। और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के भी जो है 50 क्वेश्चन आते हैं और ये भी जो है 50 मार्क्स के होते हैं और ये हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आते हैं और इसके लिए जो ड्यूरेशन है वो भी कितना रखा जाता है, वो भी होता है 40 मिनट। ऐसे ही साथियों देखें तो 150 क्वेश्चन होते हैं और मार्क्स कितने होते हैं, 125। ये साथियों क्वालिफाई मार्किंग होती है, मतलब ये जो है प्रीलिम्स है वो क्वालिफाई होता है। प्री क्वालिफाई करने के बाद ही आप जो है मेंस के लिए एलिजिबल हो पाओगे, है ना। अब मेंस में क्या-क्या होता है, आइए साथियों उसकी बात करते हैं। मेंस में पूछा जाता है प्रोफेशनल नॉलेज। प्रोफेशनल नॉलेज यानी कि सब्जेक्टिव नॉलेज, जिस सब्जेक्ट से आपकी ग्रेजुएशन है आपको उस सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि एग्रीकल्चर के क्वेश्चन, प्रोफेशनल नॉलेज यानी कि एग्रीकल्चर से के जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एग्रीकल्चर के 60 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 60 मार्क्स के, और मीडियम हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगा और इसके लिए टाइम ड्यूरेशन रहती है 45 मिनट्स। कितनी रहती है? 45 मिनट्स। तो साथियों देरी ना करें, जो है अपनी तैयारी को जोरों शोरों से बनाए रखें। इसके साथ ही साथियों बात करते हैं कि संस्थान success agriculture institute IBPS AFO के नए बैचेस स्टार्ट करने वाला है और ये जो बैच है वो 7 नवंबर से स्टार्ट होंगे। तो साथियों जो भी कैंडिडेट IBPS AFO की तैयारी करना चाहते हैं वो जल्द से जल्द हमारे संस्थान के साथ जुड़ें। संस्थान तैयारी के लिए पूर्ण रूप से समर्पित है। साथियों संस्थान पूरे मध्य प्रदेश में न्यूनतम से न्यूनतम फीस में जो है उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा देने के लिए जाना जाता है और इसी बात को ध्यान में रखते हुए साथियों संस्थान के द्वारा न्यूनतम से न्यूनतम फीस यानी कि तीन हजार रुपए में प्री और मेंस दोनों की तैयारी करवाई जाएगी। तो साथियों देरी ना करें, जल्द से जल्द हमारे संस्थान के साथ जुड़ें और जो है आ, जो है अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करें और जो है IBPS AFO की तैयारी करें। इसके साथ ही साथियों हम बात करते हैं कि काफी लंबे समय से छात्रों को जिस चीज का इंतजार था वो समय आ गया है।
हाँ साथियों, मैं बात कर रहा हूं कि RHEO और SHEO और डिस्ट्रिक्ट मैनेजर क्वालिटी कंट्रोल के जो एग्जाम होने वाले हैं उसकी। तो साथियों, काफी लंबे समय से विद्यार्थियों ने संघर्ष भी किया है और बहुत समय से उनको इंतजार भी रहा है। तो ऐसे विद्यार्थी साथियों जो RHU एस्पायरेंट हैं, है ना, उन सबको मेरी तरफ से और पूरे संस्थान की तरफ से बेस्ट ऑफ लक, है ना। आप वो समय आ गया है साथियों जब आपका संघर्ष आपके परिणाम में बदलेगा। तो साथियों हौसला रखें और दिमाग को शांत रखें और अच्छे से जो है पेपर देने के लिए जाएं, ताकि आपको जो है अच्छे मार्क्स आएं और आप जो है अपने सपनों को साकार कर सको, अपने जो है माँ बाप के सपनों को साकार कर सको। तो साथियों, इसके साथ ही हम बात करते हैं कि संस्थान सक्सेस Agriculture Institute नए बैच स्टार्ट करने जा रहा है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के, और ये जो बैच हैं वो 7 नवंबर और 14 नवंबर से स्टार्ट होंगे, जिसमें एग्रीकल्चर प्लस सी सेट की संपूर्ण तैयारी करवाई जाएगी। तो साथियों जल्द से जल्द हमारे संस्थान के साथ जुड़ें, देरी ना करें और अधिक जानकारी के लिए आप जो है स्क्रीन पर चल रहे नंबर के साथ कांटेक्ट करें और जो है अधिक जानकारी लें। तो साथियों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।